नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही यूट्यूब चैनल GO vlogs पे। एक बहुत सुंदर हथेली, प्रतिष्ठित हथेली हमारे पास अध्ययन के लिए आई हुई है और बहुत सरल तरीके से हम इसे पढ़ने की, इसका विश्लेषण करने की कोशिश करते हैं और आप भी हमारे साथ इसको देखते जाइएगा, सुंदर ढंग से समझने की कोशिश करिएगा। देखिएगा, हथेली का जो आकार यहाँ पे दिखाई दे रहा है, एक आयताकार हथेली यहाँ पे दिख रही है। और जब भी हमारी हथेली आयताकार होती है, चाहे हम महिला हों चाहे हम पुरुष हों, हथेली अगर आयताकार है तो निश्चित तौर पे करियर के मामले में बोलने से ऐसे लोगों का काम ज़्यादा चलता है, शारीरिक मेहनत थोड़ी सी कम ऐसे लोगों को करनी पड़ती है। हथेली के आकार के साथ अगर हम इसकी रंगत को देखते हैं तो एक बहुत सुंदर रंगत की हथेली हमें दिखाई दे रही है। और निश्चित तौर पे मान लीजिएगा, हथेली की रंगत अगर बहुत सुंदर होने, अच्छी होने, एक सुंदर आभा लिए हुए हथेली होने, तो जीवन बड़ा सौभाग्यशाली ऐसे लोगों का रहता है। आपकी हथेली बता रही है जीवन में उतार चढ़ाव अगर रहे भी, संघर्ष थोड़ी बहुत रहेगा भी, तो भी आप अपनी जीवन का बहुत अच्छा लुत्फ उठाएंगे और पूरा आनंद अपने जीवन का लेंगे। और आपको आपकी हथेली सौभाग्यशाली बताती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। अब सरल तरीके से अगर हम देखते हैं तो उंगलियों की तरफ ज़्यादा जाना होता है, लेकिन देखिएगा जब भी हम हथेली देखते हैं ना, तो सबसे पहले दृष्टि हमारी कहाँ पड़ रही है उस और ध्यान करना भी, उसकी बातें करना भी बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप हस्तरेखा नहीं जानते हैं, नहीं देखते हैं, लेकिन जब भी आप नज़र किसी हथेली पे डालते हैं तो कुछ ना कुछ सबसे पहले दृष्टि आपको उन रेखाओं पे या उन पर्वतों पे पड़ेगी। यहाँ पे हमारी जब दृष्टि पड़ रही है तो आपका जो इंडेक्स फिंगर है, जो बृहस्पति की उंगली है, इसका जड़ वाला जो भाग है वो उभरा हुआ दिखाई दे रहा है आपको, और जो अंगूठा है इसका जड़ वाला भाग ये अन्य चीज़ों से जो है उभरा हुआ दिखाई दे रहा है। ये दोनों आचार्य हैं और हमारी कुंडली में और हमारी हथेली में दो आचार्य बैठते हैं। ये इंडेक्स फिंगर है जिसे हम तर्जनी कहते हैं, इसका जो जड़ वाला भाग है इसको आचार्य बृहस्पति कहते हैं। ये आचार्य बृहस्पति जी हैं, ये देवताओं के गुरु हैं और आपकी हथेली में ये पुष्ट और सुंदर भाव में बैठे हुए हैं। ये अंगूठा है और इसका जड़ वाला जो भाग है इसको वीनस कहते हैं।
ये शुक्राचार्य जी हैं, ये भी आचार्य हैं, गुरु हैं, ये दैत्यों के गुरु हैं और भगवान शंकर जो त्रिपुरारी हैं उनके ये शिष्य हैं। और हमारे जीवन में इनका पुष्ट होना बहुत जरूरी होता है, इसका पुष्ट हो तो अच्छा प्रभाव पड़ता है। और देखिएगा आपकी हथेली में ये दोनों पर्वत उभरे हुए दिखाई दे रहे हैं, सुंदर अवस्था में जो है ये पर्वत दिखाई दे रहे हैं। और देखिएगा जब हमारी हथेली में गुरु और शुक्र बली हो, पुष्ट और उभरे हुए हो, तो कहना का कहना ही क्या है। व्यक्ति का चेहरा देखकर ही कोई भी उसकी तरफ आकर्षित हो जाता है। ऐसा यहाँ पे आपके ये दोनों ग्रह बना रहे हैं। मुस्कान जबरदस्त, ऐसा व्यक्ति औरों को अपनी तरफ आकर्षित करने वाला होता है। गुरु और शुक्र पर्वत हथेली में इस तरह से बलाबल स्थिति में हो, उभरे हुए हो और हथेली की रंगत इस तरह से हो, एक सुंदर आभा लिए हुए हो, तो ऐसा व्यक्ति प्रेमी भी होता है, ऐसा व्यक्ति एक अच्छे हृदय वाला व्यक्ति भी होता है। ये गुण आपके अंदर सबसे प्रथम दिखाई दे रहे हैं। दूसरी बात, अगर हम इसको सही तरीके से समझे, देखिएगा शुक्र और गुरु इन दोनों को धन का ग्रह माना गया है। शुक्र हथेली में इस तरह से सुंदर हो, विकसित अवस्था में हो तो लग्जरी देता है, और गुरु इस तरह से पुष्ट और सुंदर अवस्था में हो तो धन देता है। लेकिन सूर्य भी इसी तरह से अगर आ जाए, इसी तरह से अपना प्रभाव दे, भव्य अवस्था में आ जाए, जो अभी उतने भव्य अवस्था में नहीं है लेकिन फिर भी है, तो निश्चित ही जीवन काल में आपके कार्यों को विस्तार मिलता है, फैलाव मिलता है। देखिएगा, एक बात का ध्यान रखिएगा, यदि आप लोगों की हथेली में ये तीनों पर्वत विकसित अवस्था में है, सुंदर अवस्था में है, तो आपको अपने जीवन काल में धनवान होने से कोई भी नहीं रोक सकता है। केवल और केवल इन तीनों पर्वतों के उभरे हुए होने से, पुष्ट और सुंदर होने से आप निश्चित ही अपने जीवन काल में धनाढ्य होंगे, अमीर होंगे और करोड़पति अरबपति आप निश्चित तौर पे बनेंगे। कुल मिला के बात करें, धनवान जरूर आप अपनी हथी अपने जीवन काल में होंगे।
इस पे असर हमारी नज़र पड़ रही है। अब नज़र एक जगह और भी पड़ रही है, फिर उसको देखते हैं, उसके बाद ही जो है पूरी हथेली का विश्लेषण कर रहे हैं। ये दोनों सुंदर उभरे हुए दिख रहे हैं, लेकिन ये जो पर्वत है ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा चपटा हुआ दिखाई दे रहा है, कमज़ोर स्थिति में दिखाई दे रहा है, आपको भी दिखाई दे रहा होगा निश्चित तौर पे। और देखिएगा ये चंद्रमा है और चंद्रमा को जो है मन का कारक माना जाता है। हमारे जीवन में ना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान ये रखता है। और अगर इसके बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को बताता हूँ, देखिएगा ये जो चंद्रमा है ना, ये ज्योतिष का और हमारे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है। और इस चंद्रमा के बारे में हमारी जो ज्योतिष की पुस्तकें हैं ना, जो किताबें हैं ना, वो कहती हैं चंद्रमा मनसो जायतो, मतलब चंद्रमा मन का अधिपति है और जो मानव है उसका निर्माण ही मन से हुआ है। जो मन का अवयव है वह है मानव। एक सुंदर रूप से, सरल रूप से कहे तो मन का पार्ट होता है मानव। इसीलिए मानव के जीवन में इस चंद्रमा की बड़ी भूमिका होती है, चंद्रमा का बड़ा रोल होता है। और देखिएगा चंद्रमा इतना इम्पोर्टेंट है, इतना महत्वपूर्ण है कि आपके शरीर में सत्तर परसेंट जल है और पृथ्वी पर दो तिहाई पानी है। ये चंद्रमा इन सबको प्रभावित करता है, यानी आपके जीवन में, आपके जीवन के मामले में सत्तर परसेंट पर चंद्रमा का अधिकार है और चंद्रमा सत्तर परसेंट जीवन को बदलने की ताकत रखता है। ये जो मन का कारक है आपकी हथेली में इस समय नेगेटिव अवस्था में है, गड़बड़ अवस्था में यहाँ पे आंशिक रूप से दिखाई दे रहा है। और जब ये गड़बड़ अवस्था में रहता है तो निश्चित रूप से व्यक्ति के मन को भी गड़बड़ करता है, कहीं ना कहीं मानसिक तनाव देता हुआ यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। या तो जातक भावुक ज़्यादा हो जाता है, बात बात पर आंख से आंसू निकल जाते हैं, या व्यक्ति इमोशनली बहुत ज़्यादा परेशान होने बैठ जाता है, ये जितना नेगेटिव हो जाता है। और चंद्रमा अगर कमज़ोर होने बैठ जाए तो व्यक्ति का मन अच्छा नहीं रहता है, और जब मन अच्छा नहीं रहेगा तो निश्चित तौर पे व्यक्ति का जो पेट का मामला है वो भी कभी-कभार अच्छा नहीं रह सकता है। और चंद्रमा इस तरह से निगेटिव होता जाए ज़्यादा तो व्यक्ति को माँ का सुख कम मिलता है।
और चंद्रमा अगर खराब होता जाए तो क्रिएटिविटी घटती है, शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी घटने बैठ जाता है। तो इसीलिए अभी से सावधान होने की ज़रूरत है, इसको पुष्ट करना बहुत ज़रूरी है, जिसमें अगर आपका मन सुदृढ़ रहेगा, अच्छी जो है आपकी सोच रहेगी, जीवन काल के लिए सुंदर योजनाएँ बनाएँगे तो मन के अच्छे रहने पे उसका प्रभाव भी अच्छा रहेगा। देखिएगा, इन पे सबसे ज़्यादा हमारा जो है दृष्टि जारी थी, नज़र जारी थी, तो इसलिए मैंने इसका सबसे पहले विश्लेषण किया। अब हम उंगलियों से शुरू करते हैं कि आपकी उंगलियां क्या कह रही हैं, उनका बड़ा छोटा होना क्या कह रहा है, उनका झुकाव क्या कह रहा है, अंगूठा क्या कह रहा है। फिर लकीरों के ऊपर आएंगे, फिर आपके ग्रहों के ऊपर आएंगे और उसमें बनने वाले चिन्हों के ऊपर आएंगे। सरल ढंग से समझने की आप कोशिश करिएगा। ये देखिए, प्रथम आचार्य गुरु बृहस्पति जी हैं, उनके ऊपर बनने वाली ये उंगली गुरु बृहस्पति की उंगली है। इसे संस्कृत में तर्जनी कहते हैं और इसे अंग्रेजी में इंडेक्स फिंगर कहते हैं। ये झुक रही है आपकी मिडिल फिंगर की ओर और मिडिल फिंगर के जड़ वाले भाग को शनि कहते हैं, भाग्यस्थान कहते हैं, जो कर्म का साक्षी है। कर्म प्रधान व्यक्तित्व के ऊपर ये अपना फल देता है। ये मिडिल फिंगर की तरफ इस उंगली का झुकाव है, जो ये इंगित कर रही है कि आपके अंदर धार्मिक भावनाएं अच्छी मात्रा में हैं, अपने धर्म में ईश्वर के प्रति आस्था आपकी बनी हुई दिखाई दे रही है। मिडिल फिंगर लंबवत खड़ी यहाँ पे दिख रही है, शनि की उंगली है और ये लंबवत होती है तो व्यक्ति मेहनत करने से नहीं डरता है, मेहनती अच्छा होता है और कायरता व्यक्ति के अंदर नहीं आती है। यहाँ पे अगर हम सूर्य की उंगली देखें, जिसे रिंग फिंगर कहते हैं, ये हल्की रूप से झुक रही है मिडिल फिंगर की तरफ, मानी शनि की तरफ। इसका जड़ वाला भाग हम सूर्य पर्वत से कहते हैं, ये सूर्य ग्रह है। और जब ये रिंग फिंगर मिडिल फिंगर की तरफ ढलती है तो व्यक्ति के अंदर धन पाने की, फेम पाने की और नेम पाने की इच्छा प्रबल रूप लेती है, ज़्यादा होती है। यही चीज़ वर्तमान समय में आपके ऊपर दिखाई दे रही है। यहाँ पे एक चीज़ और है, कहीं ना कहीं ये गुरु बृहस्पति की उंगली से थोड़ी सी बड़ी है, जो रिस्क लेने की क्षमता को बता रही है, हिम्मती स्वभाव को बता रही है और निश्चित ही सभी ग्रहों के अनुकूल होने पर, भाग्य रेखा का प्रबल प्रभाव पड़ने पर आप अपने क्षेत्र में प्रसिद्धि पाएंगे, ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
अब आपकी जो है हम सबसे छोटी जो उंगली है इसकी ओर चलते हैं। देखिएगा, ये सबसे छोटी उंगली है और इसका जो जड़ वाला ये भाग है इसको बुध का पर्वत कहते हैं। और जो हमारे नवग्रह हैं ना, उनमें सबसे यंग, सबसे खूबसूरत, दयावान और एक जिनकी पर्सनालिटी एक खूब अच्छी रहती हो, वो ग्रह हैं आपके बुध। और जब बुध बहुत सुंदर और प्रबल रहता है तो व्यक्ति का संपूर्ण व्यक्तित्व बहुत अच्छा रहता है। धन धान्य से परिपूर्ण ऐसा व्यक्ति रहता है और ऐसा व्यक्ति का जो व्यक्तित्व रहता है, एक खूबसूरत व्यक्तित्व का मालिक ऐसा व्यक्ति रहता है। ये उंगली हल्के रूप से ढल रही है रिंग फिंगर की तरफ, मानी सूर्य की उंगली की तरफ। और जब ये उंगली इस तरह से ढलती है सूर्य की ओर, तो संसार की तरह ही व्यक्ति सोचता भी है। धन पाने की इच्छा को प्रबल ये कर लेता है। आपके अंदर भी धन पाने की इच्छा को प्रबलता देते हुए यहाँ पे ये उंगली दिखाई दे रही है। लेकिन एक चीज और है, वो चीज जरा सही तरीके से आप समझें। यहाँ पे ये सूर्य की उंगली के पहले पोरवे तक पहुँचती हुई दिखाई दे रही है। और आप प्रैक्टिकल रूप से देखना, जिस व्यक्ति की ये सबसे छोटी उंगली ये रिंग फिंगर के इस पहले पोरवे तक पहुँचती है, तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में व्यापारी होता है या प्राइवेट नौकरी करे, सरकारी नौकरी करे, तो अधिकारी की पोस्ट पे होता है। कुल मिला के बात करें तो ऐसा व्यक्ति उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है और अपने जीवन में श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्तित्व ऐसे लोगों का होता है। बहुत सुंदर उंगली है। कम्युनिकेशन स्किल्स आने वाले समय में बहुत सुंदर रहेगा, इस और ये संकेत कर रही है। अब चलते हैं हम अंगूठे की ओर, क्योंकि उंगलियाँ देख ली हैं, अंगूठा देखना भी मेरे ख्याल से बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पे हम अंगूठा देखें तो पीछे की तरफ ज़्यादा मुड़ा हुआ दिखाई दे रहा है और शुक्र का पर्वत जो है, इसका जो जड़ वाला भाग है वो उभरा हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे में शुक्र प्रधान व्यक्तित्व व्यक्ति के अंदर उभर कर आता है। शुक्र प्रधान व्यक्तित्व का मतलब होता है जो व्यक्ति लग्जरियस की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट रहता है, जो अपनी पर्सनालिटी को निखारने के लिए काम करता है, जो अपने को मेंटेन रखता है, जो भौतिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति के लिए काम करता है, जो चमक के लिए, ग्लैमर के लिए काम करता हो, इसे कहते हैं शुक्र प्रधान व्यक्तित्व। और ये आपके अंदर दिखाई दे रहा है। निश्चित रूप से आने वाले अड़तीसवें वर्ष से आपको भाग्य रेखा का फल प्राप्त होगा यदि आपने उसके उपाय किए तो। और जो लग्जरियस जीवन है, जो लग्जरी है, उसका स्वाद आपको इकतालीसवें वर्ष से बेहद ही अच्छी अवस्था में मिलना शुरू हो जाएगा।
यहाँ पे अंगूठा मुड़ा हुआ है, लेकिन मांसल भी है। कहीं ना कहीं अपनी हितों की रक्षा करना सर्वोपरि मानते हैं। प्रथम पौरवा लंबा है और नुकीला है। जीवन में इच्छा शक्तियाँ बहुत अच्छी हैं और जब इच्छा शक्तियाँ होती हैं व्यक्ति के जीवन में तो उनकी पूर्ति के लिए व्यक्ति हमेशा तत्पर रहता है। यही चीजें आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। सेकंड पौरवा देखें, थोड़ा सा कमी यहाँ पे महसूस हो रही है। अभी उस रूप में अपनी बात को लॉजिकल तरीके से नहीं समझा पाते हैं दूसरों को, जिस रूप में जो है आपकी सबसे छोटी उंगली, जिसे बुद्ध की उंगली कहते हैं, है। यहाँ पे दोनों पोरों के बीच में हल्का सा जो है ये यव का साइन बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जो आपको भावुक किस्म का व्यक्तित्व दे रहा है, इमोशनली व्यक्तित्व देता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन जीवन काल में ये सुदृढ़ होगा तो आपको निश्चित ही अपनी कमाई हुए पैसों से अपने घर का सुख जरूर मिलेगा। एक परसेंट अगर न मिल पाया तो किसी के सहयोग से या पैतृक संपत्ति का लाभ आपको मिलेगा, लेकिन जरूर ही निश्चित ही आपको अपने जीवन काल में अपने घर का सुख मिलेगा ही मिलेगा। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। अब हम रेखाओं के ऊपर थोड़ा सा बात करते हैं। देखिएगा, सबसे पहले हम हृदय रेखा को लेते हैं। हृदय रेखा इस तरह से आती हुई और इन दोनों के पर्वतों के बीच में देख रही है, जिसके कारण गुरु बृहस्पति आचार्य जो देवताओं के गुरु हैं और कर्म प्रधान जो हमारा ग्रह है, इन दोनों का प्रभाव इस रेखा पे पड़ रहा है, जिसके कारण आप अपने जीवन काल में महत्वाकांक्षी हैं। आपकी सोच सदैव ही आगे बढ़ने की होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। गुरु का बहुत सुंदर बल आ रहा है, जिसके कारण आपकी इच्छा टॉप लेवल तक, सर्वश्रेष्ठतम स्तर तक पहुँचने की होती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन शनि का भी बल आ रहा है, जिसके कारण कोई भी हथकंडा इस्तेमाल करना पड़े, कैसी भी मेहनत करनी पड़ी, लेकिन जो भी हो जाए आप उसे करेंगे और आगे बढ़ने में ये शनि आपका मदद करेगा। दूसरी रेखा के ऊपर अगर हम चलते हैं तो आपकी मस्तिष्क की रेखा बहुत सुंदर स्थिति में है, लंबी स्थिति में यहाँ पे दिखाई दे रही है और चंद्रमा की तरफ ये पूरी तरह से आ रही है। इसका मतलब है कि क्रिएटिविटी आपके अंदर बहुत अच्छी है, आप क्रिएटिव हैं। किसी न किसी आर्ट में, किसी न किसी कला में आपका मन डूबा रहता है, लेकिन वर्तमान समय में यहाँ पे चंद्रमा कमजोर है और आपका मंगल थोड़ा सा दूषित अवस्था में दिखाई दे रहा है, जिसके कारण थोड़ा सा जो है चिंतातुर स्वभाव को भी ये मस्तिष्क की रेखा बताती हुई नजर आ रही है। हाँ, चंद्रमा की तरफ आ रहा है, चंद्रमा भविष्य में मजबूत होगा। निश्चित ही आपको अपने जीवन काल में विदेश यात्रा का एक सुंदर और भव्य मौका जरूर मिलेगा। जीवन की रेखा को देखें तो एक सबसे सुंदर जीवन रेखा मैं इसे कहूँगा आपकी है। और जब इतनी अच्छी, इतनी सुंदर जीवन की रेखा होती है तो व्यक्ति चाहे किसी के सहयोग से हो, चाहे अपनी मेहनत से हो, जीवन में निरंतर प्रगति करता है। और ये पीछे तक जो है यहाँ पे जारी है। ऐसा व्यक्ति अपने परिवार के प्रति समर्पण की भावना रखता है, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा केयरफुल ऐसा व्यक्ति रहता है। अब थोड़ा सा जो है हम एक रेखा और ले लेते हैं। आपकी भाग्य की रेखा इस तरह से चंद्रमा से निकलकर एकाएक मस्तिष्क रेखा पे जाके मिल रहा है। ये थोड़ा नेगेटिव पॉइंट है। जब भाग्य की रेखा कहीं से भी निकलकर एकाएक जो है मस्तिष्क की रेखा पे मिल जाती है और आगे नहीं बढ़ती है, तो ऐसा व्यक्ति मंगल के प्रभाव आने के कारण त्वरित निर्णय लेता है और जल्दबाजी में गलत निर्णय ले लेता है, जिसके कारण उस व्यक्ति को अपने जीवन काल में थोड़ा सा पछताना पड़ता है और अपने विकास को ये व्यक्ति अवरुद्ध कर लेता है। इसलिए थोड़ा सा ये इंडिकेट कर रहा है कि बड़े सोच समझकर किसी बड़े मामले में फैसला करें, क्योंकि आपका एक गलत निर्णय आपके प्रगति को, आपके डेवलपमेंट को पूरी तरह से रोक लेगा। इसका मैं उपाय भी आपको दूंगा। और एक रेखा और आपकी हथेली में दिखाई दे रही है, देखिएगा यहाँ से एक रेखा निकलकर जाती हुई बुध की ओर जा रही है। ये रेखा जीवन की रेखा से निकल रही है, इसे बहुत अच्छा माना जाता है। ये जितनी स्पष्ट होती जाएगी, जितनी सुंदर होती जाएगी और बुध पर्वत की ओर जितनी ज़्यादा अग्रसर होती जाएगी, आपके जीवन में सुख, समृद्धि और संपन्नता उतनी ज़्यादा मात्रा में आती जाएगी। अभी ये आपके अंदर व्यापारिक गुणों में वृद्धि करती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन व्यापार को मध्यम स्थिति में देती हुई दिख रही है। एक रेखा और आपकी हथेली में दिखाई दे रही है। यहाँ पे मंगल क्षेत्र में एक शानदार रेखा दिख रही है। अभी बहुत ज़्यादा पावरफुल तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये रेखा इंगित कर रही है कि आने वाले समय में आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा और जीवन में जो ईश्वर की कृपा है, खासकर भगवान शंकर की कृपा, ये आपके ऊपर जो है बहुत ज़्यादा रहेगी। ये रेखा ये भी इंगित कर रही है कि आप में अच्छी प्रतिभा है और तीव्र बुद्धि है, लेकिन वर्तमान समय में उस प्रतिभा का और उस तीव्र बुद्धि का पूरा प्रयोग आप नहीं कर पा रहे हैं।
आप में सोचने और समझने की शक्ति निश्चित रूप से विशेष रूप से मौजूद है। जीवन काल में एक चीज आपके अंदर है कि यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का भी आप सामर्थ्य रखते हैं। जीवन काल के अड़तीसवें वर्ष से आपका जो व्यक्तित्व है बहुत ज़्यादा प्रभावशाली यहाँ पे नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है। आपकी ये मंगल की रेखा जितनी प्रबल और स्पष्ट होती जाएगी, निश्चित रूप से भूमि संबंधी कामों में बहुत ज़्यादा जो है कामयाबी आपको मिलेगी। लकड़ी के व्यापार में कामयाबी मिलेगी। कागज का उद्योग हो, नाव या बोट का उद्योग हो, तो ज़्यादा कामयाबी यहाँ पे मिलती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे एक रेखा जो है नीचे की तरफ जाती हुई दिख रही है, जो लग्जरी के प्रति जो है आकर्षण की भावना पैदा कर रहा है। वहीं इन दोनों रेखाओं से एक कट का निशान भी मंगल के क्षेत्र में दिखाई दे रहा है। थोड़ा वाद विवाद से, खासकर जमीनी वाद विवाद से दूर रहें। अगर ये वाद विवाद बढ़ता है और इस गुणा का आपको फल मिलता है तो कोर्ट कचहरी का मामला आपके ऊपर बनेगा और उसके लिए थोड़ा सा आपको परेशान भी होना पड़ सकता है। इसके लिए मंगल का उपाय दूंगा, उसको विधिवत तरीके से करने की आप कोशिश करिएगा। अब हम थोड़ा आपके ग्रहों के ऊपर चलते हैं कि आपके ग्रह नक्षत्र क्या कह रहे हैं। देखिएगा, अंगूठा है और इसका नीचे का जो ये भाग है इसको शुक्र का पर्वत कहते हैं। कला है, सौंदर्य है और सुंदरता है। और सुखद जीवन के लिए चाहे वो मानसिक सुख हो, चाहे वो शारीरिक सुख हो, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का सुख हो, उसके लिए हथेली में इसका इस तरह से पुष्ट और सुंदर होना बहुत जरूरी होता है। आपकी हथेली में शुक्र का पर्वत आप देख रहे हैं, बहुत सुंदर रूप से उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में दिख रहा है। आप निश्चित तौर पे तेजस्वी होंगे, आपका चेहरा भी बहुत सुंदर होगा। सुंदरता आकर्षण आपके अंदर निश्चित तौर पे विद्यमान है। हर परिस्थिति को हैंडल करने की क्षमता भी यहाँ पे शुक्र देता हुआ दिखाई दे रहा है। नई चीज़ों के प्रति रुझान बना हुआ दिख रहा है। हाँ, आने वाले समय में परिवार का बेहतरीन सुख मिलेगा, बेहतरीन साथ मिलेगा, ये निश्चित तौर पे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अपने को मेंटेन रखना, सज संवर कर रखना, अपनी पर्सनालिटी पर विशेष ध्यान देना, भौतिक सुख सुविधाओं की और ज़्यादा आकर्षित होना, ये आपके अंदर यहाँ पे दिख रहा है और ये चीज़ आपको मिलेगा भी।
लेकिन निम्न मंगल यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन की स्थिति बनाई हुई है। हो सकता थोड़ा सा ये गुस्सैल स्वभाव दे सकता है, चिड़चिड़ापन दे सकता है। कहीं ना कहीं जो है, जो दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलना चाहिए था, उसमें थोड़ा सा जो है ये कम्युनिकेशन गैप ला सकता है। दूसरी बात, यहाँ पे एक सुंदर रेखा दिखाई दे रही है। यहाँ पे आप देखोगे एक हल्की रेखा आपकी इस तरह से जाती हुई दिख रही है, जो गुरु बृहस्पति से युक्ति बना रही है। ये रेखा जितनी स्पष्ट होगी, जितना सुंदर होगी, उतना ही आपको जो है अपने व्यापार में बहुत बड़ा लाभ की प्राप्ति होगी। देखिएगा, ये रेखा व्यक्ति को व्यापारिक सफलता दिलाती है। यदि इस तरह ये रेखा गुरु पर्वत पर पहुँच जाती है, जैसे आपकी हथेली में है, तो व्यक्ति को अत्यधिक सफलता मिलती है। ऐसे व्यक्ति में नेतृत्व, प्रतिभा और महत्वाकांक्षाओं की कमी नहीं रहती है। तो इस रेखा को प्रबल करिएगा, इस रेखा को सुंदर करिएगा, अपनी जीवनचर्या थोड़ा सा बदल करके वैज्ञानिक ढंग से। बहुत सुंदर रेखा है, एक बहुत कारगर रेखा आपकी हथेली में ये दिखाई दे रही है। वैसे देखें, आपका गुरु पर्वत हल्के रूप से शनि की तरफ ढल रहा है। आंशिक रूप से पारिवारिक समस्याओं का भी सामना आपको करना पड़ सकता है, इस बात की और जो है ये इशारा कर रहा है। वैसे आपका धन का ग्रह जो आचार्य बृहस्पति जी हैं, सुंदर और पुष्टता लिए हुए हैं, उभरी हुई दिखाई दे रही है जगह। निश्चित रूप से जो है अगर आप शिक्षा के क्षेत्र में, मैनेजमेंट के क्षेत्र में और चिकित्सा के क्षेत्र में, वाणिज्य के क्षेत्र में और अगर कानून के क्षेत्र में काम कर रहे हों तो सफलता आपको ज़्यादा मिलने वाली यहाँ पे दिखाई दे रही है और मान सम्मान प्रतिष्ठा बहुत अच्छी रहेगी। यहाँ पे ज़्यादा उठा हुआ है तो अच्छे खाने की चाह यहाँ पे दिखाई दे रही है। जो है एक अच्छा भोजन प्रिय व्यक्ति यहाँ पे ये बता रहा है। हाँ, आपका शनि यहाँ पे थोड़ा सा जो है बैठा हुआ भी है और छोटी-छोटी कई रेखाएँ इसको काट भी रही हैं, जिसके कारण थोड़ा सा जो है जीवन में खुशियों में कमी देता हुआ ये दिखाई दे रहा है। करियर के मामले में अगर नौकरी कर रहे हो तो थोड़ा सा अड़चन और मानसिक तनाव देता हुआ ये दिख रहा है और कहीं ना कहीं जो है इस्तेमाल ज़्यादा हो सकते हैं, इस बात की ये थोड़ा सा जो है इस चीज़ की ओर ये ले जा रहा है। आपका सूर्य का पर्वत देखें तो सूर्य का पर्वत हल्के रूप में जो है बैठा हुआ दिखाई दे रहा है, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन वर्तमान समय में आपकी मेहनत का, आपके परिश्रम का पूरा श्रेय और क्रेडिट नहीं मिल पा रहा है। जिस तरह से फैलाव होना चाहिए था वो फैलाव में अभी कमी दिखाई दे रही है। लेकिन यहाँ पे हल्के रूप में देखें तो थोड़ा सा जो है एक वर्ग बनता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। स्पष्ट नहीं है, लेकिन जब ये स्पष्ट बनेगा तो बहुत बड़ा फल आपको देगा, क्योंकि साथ में एक व्यापारिक रेखा भी, बहुत सुंदर रेखा जो व्यापारिक सफलता दिलाती है, वो भी जारी है आपकी हथेली में। और ये वर्ग अगर स्पष्ट हो जाता है, पूर्ण हो जाता है, तो आपको धन, मान, यश, पद और प्रतिष्ठा, यानी आप जीवन की हर ऊंचाई पाने में सफल होंगे और अपने क्षेत्र में प्रसिद्धि पाएँगे, इस बात की ये गारंटी देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरी बात, अगर हम बात करें आपके मरकरी माउंट की, मरकरी माउंट यहाँ पे उठा हुआ है। छोटा भी काम करेंगे तो नाम, यश और फेम पाने की इच्छा ज़्यादा रहेगी, लेकिन यहाँ पे बैठा हुआ दिखाई दे रहा है। वर्तमान समय में यदि व्यापार कर रहे होंगे तो मध्यम स्थिति यहाँ पे दिखाई दे रही है। ऊपरी मंगल आपका बहुत अच्छा दिख रहा है, पराक्रमी रहेंगे, एनर्जेटिक स्वभाव आपका रहने वाला है। हाँ, आपके चंद्रमा के बारे में मैंने पहले भी बता दिया है, नेगेटिव अवस्था में वर्तमान समय में बैठा हुआ है। देखा जाए तो मैंने जो है बड़े सरल ढंग से आपकी पूरी हथेली का विश्लेषण करके आपको बता दिया है, साथ में उपाय लिख करके भेज रहा हूँ। अगर आप करते हैं तो निश्चित तौर पे सफलता की प्राप्ति जरूर होगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।